तो और भाई क्या हाल चाल यार, होप सब बढ़िया होंगे, मस्त। तो गाइस काफ़ी टाइम बाद वीडियो लेके आ रहा हूँ क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिलता है वीडियो बनाने का। तो मैं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास ओप्पो का स्मार्टफोन है और अगर आप चाहते हैं कि आप अपने ओप्पो स्मार्टफोन को अपने स्मार्ट टीवी के साथ कनेक्ट करना, तो आज की वीडियो आप पूरी देखिएगा कि इस वीडियो में मैं किस तरीके से अपने ओप्पो स्मार्टफोन को टीवी से कनेक्ट करता हूं और अपने स्मार्टफोन की स्क्रीन को भी अपने टीवी पर प्ले करता हूं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसा कंटेंट मैं लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास है यहाँ मेरा स्मार्टफोन और मैं इस फ़ोन को यहाँ इस टीवी के साथ कनेक्ट करने वाला हूँ। तो पूरा प्रोसेस देखने के लिए प्लीज़ वीडियो में बने रहे, बिना स्किप किए वीडियो देखिएगा और आप इजीली फिर अपने भी स्मार्टफोन को अपने स्मार्ट टीवी के साथ कनेक्ट कर पाएंगे। तो जैसे कि मैं अभी चल लेता हूँ अपने फ़ोन की स्क्रीन पर और यहाँ पर मैं पहले अपने फ़ोन का लॉक खोल लेता हूँ। तो भाई जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर लॉक खोल लिया है और आपको अपने टीवी में क्या करना है, आपको अपने टीवी पर आ जाना है और अपने टीवी पर आने के बाद यहाँ पर मिरर कास्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा। अगर आपके मिरर कास्ट का ऑप्शन नहीं है तो दोस्तों आप ऐप स्टोर में जाकर आप वहाँ से मिरर कास्ट की एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि इसके लिए भी मैं डिटेल में वीडियो बनाऊँ तो कमेंट करिएगा, मैं इसके लिए भी डिटेल में वीडियो बना दूंगा ताकि आप इजीली इसको कनेक्ट कर सके। तो मैं सबसे पहले मिरर कास्ट के ऑप्शन में चला जाता हूं और यहां पर मैं इसको ओके कर देता हूं। और ओके करने के बाद दोस्तों अब सारा काम हमें अपने फ़ोन के ऊपर करना है। तो देखते रहिए, आपको मैं अब दिखा देता हूँ। यहाँ पर साइड में फ़ोन की स्क्रीन भी लगा देता हूँ ताकि आप इजीली समझ पाएँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे साइड में फ़ोन की स्क्रीन भी चल रही है। तो मैं अब आपको बताता हूँ क्या करना है कि आपको चले जाना है स्लाइड करके अपने फ़ोन के सेटिंग के अंदर और सेटिंग में आपको यहाँ पर देख लेना है कि आपके पास स्क्रीन कास्ट का ऑप्शन है कि नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ स्क्रीन कास्ट का ऑप्शन है, तो मैं इसके ऊपर सिंपली क्लिक कर लेता हूँ। और एक बार क्लिक करने के बाद दोस्तों अब मुझे चले जाना है, यहाँ पर टर्न ऑन का ऑप्शन आ जाता है और यहाँ पर टर्न ऑन के ऑप्शन में मैं इसको क्लिक कर लेता हूँ, टर्न ऑन। और टर्न ऑन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सर्च फॉर डिस्प्ले डिवाइस आ रहा है। तो दोस्तों अभी हमें थोड़ा वेट करना है और वेट करने के बाद यहाँ पर हमारी टीवी का जो डिवाइस होगा उसका नाम यहाँ पर आ जाएगा और मैं उसको कनेक्ट करके आपको दिखाऊंगा। तो मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एंड्रॉयड 65D6 आ रहा है, यानी कि मेरे स्मार्ट टीवी का जो लोकेशन है वो आ रहा है। तो मैं अब सिंपली इसको यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर स्टार्ट now का ऑप्शन आ रहा है, तो मैं इसको स्टार्ट now click कर लेता हूँ। और ऐसे ही क्लिक करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा वेट करना होगा आपको और बस आपको थोड़ा सा वेट करने के बाद यहाँ पर आप अपना जैसे कि देख सकते हैं कि मेरा स्मार्ट जो मेरा स्मार्टफोन है वो मेरे स्मार्ट टीवी के साथ कनेक्ट हो चुका है और यहाँ जो मैं स्क्रीन प्ले करना चाहूँगा वो प्ले कर सकता हूँ और जो भी मैं चलाना चाहूँ वो साफ के साफ मेरा टीवी में भी आप देख सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर कैमरा को ओपन कर लेता हूँ और कैमरा को ओपन करने के बाद दोस्तों अभी मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे आप देख सकते हैं मैं जैसे अगर आप देख सकते हैं वीडियो जिस तरीके से शूट कर रहा हूँ ये भी आप पूरी तरीके से देख सकते हैं और आपके साथ फीचर्स है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं कोई वीडियो प्ले करना चाहता हूं तो मैं वीडियो भी प्ले कर सकता हूं, लेकिन गाइस मैं अभी आपको वीडियो प्ले करके नहीं दिखा सकता क्योंकि कॉपीराइट का कुछ मसला है, तो इस चक्कर में मैं वीडियो प्ले करके नहीं दिखाऊंगा, नहीं मैं आपको कोई गाना भी प्ले करके दिखाऊंगा क्योंकि अगर मैंने कोई गाना वगैरह प्ले किया तो शायद मेरे को कॉपीराइट का सामना करना पड़ जाए। लेकिन आप ये सारी चीज़ें इजीली अपने स्मार्टफोन से अपने टीवी पर कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि इस फ़ोन के साथ मैं कुछ और भी वीडियो आपको बना के दूँ तो आप कमेंट करिएगा, मैं वो वीडियो भी बना कर दे। जैसे कि आप किस तरीके से अपने YouTube को अपने स्मार्ट टीवी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, इस तरीके की वीडियो भी मैं आपको बना के बता दूंगा, अगर आप चाहें तो कमेंट करिएगा। तो I hope दोस्तों आज की वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई हो और आपने इस वीडियो में सीखा हो कि किस तरीके से आप अपने स्मार्टफोन को स्मार्ट टीवी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसा कंटेंट लाता रहता हूँ। तो आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। जय हिंद।